नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं News18 का डिजिटल प्लेटफॉर्म। मैं हूं आपके साथ ऋतु ज्ञानवानी। आज का मुद्दा है यूक्रेन और रूस युद्ध। जी हां, यूक्रेन और रूस युद्ध जब शुरू हुआ था तो किसी को भी यकीन नहीं था कि दो देशों के बीच छिड़ा युद्ध इतना लंबा चलेगा। सबको यही लगता था कि रूस तुरंत इस जंग को खत्म कर देगा, लेकिन देखते देखते करीब दो साल हो गए, लेकिन दोनों देशों के बीच जंग अब भी जारी है। यूक्रेन ने कई बार भारत से गुहार लगाई। यूक्रेन के प्रधानमंत्री जेलेंस्की ने खुद प्रधानमंत्री मोदी से बात की और युद्ध को रोकने के लिए रूस से चर्चा करने की भी बात कही। मोदी भी कई बार दोनों देशों से शांति की अपील कर चुके हैं, लेकिन आज एक बार फिर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मुलाकात रूस के राष्ट्रपति vladimir putin से हुई है। इस मुलाकात के दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने रूस और यूक्रेन के बीच छिड़े युद्ध को लेकर बात की है। pm modi ने शांति बनाने की अपील की है। शांति बहाली के लिए भारत हर संभव मदद करेगा, ये भी उनके द्वारा कहा गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी BRICS सम्मेलन में शामिल होने के लिए रूस के दौरे पर हैं, जहां उन्होंने kazan शहर में पुतिन से मुलाकात की और इसी दौरान मोदी ने कहा कि रूस के साथ हमारे ऐतिहासिक संबंध हैं, रूस के साथ हमारी गहरी मित्रता है और आने वाले समय में हमारे संबंध और ज्यादा मजबूत होंगे। पिछले तीन महीनों के भीतर नरेंद्र मोदी का ये दूसरा रूसी दौरा है। पीएम ने kazan में शानदार स्वागत के लिए पुतिन का धन्यवाद भी किया। मोदी और पुतिन की आज की मुलाकात पर दुनिया की नजर बनी रही। भारत और रूस की दोस्ती सालों पुरानी है। दुनिया भर के देश यही देख रहे हैं कि मोदी क्या बोलते हैं। दुनिया को भी ऐसा लगता है कि भारत ही एक ऐसा देश है जिसकी बातों को रूस गंभीरता से लेगा और जब भारत ने शांति की अपील की तो रूस भी हिंदुस्तान की सलाह को नजरअंदाज नहीं करेगा। भारत हमेशा ही शांति का पक्षधर रहा है। अब ये देखना होगा कि युद्ध की धरती से ये गया शांति का संदेश कितना कारगर साबित होता है। प्रधानमंत्री का रूस दौरा कई मायनों में खास हो सकता है। एक तो युद्ध को रोकने की अपील और दुनिया को शांति का संदेश देने के साथ ही BRICS में भी भारत का दबदबा नजर आएगा। दुनिया भारत की आ, भारत की बात को गंभीरता से ले रही है और उसे पूरा भरोसा है कि अगर रूस और यूक्रेन के बीच छिड़ी वॉर को कोई रुकवा सकता है तो वो सिर्फ भारत ही है।